Hello my lovely student, welcome to class third. आज हम लोग हिंदी व्याकरण में लेसन इलेवन में अनेकार्थक शब्द पढ़ेंगे। बच्चों, सबसे पहले हम समझते हैं कि अनेकार्थक शब्द किसे कहते हैं। हर एक भाषा में कुछ ऐसे शब्द होते हैं जिनका अर्थ निकलता है। कुछ क्या ऐसे सारे ही शब्द होते हैं जिनका कोई ना कोई अर्थ निकलता है। जैसे कि मैं कहूँ पुस्तक, तो पुस्तक का हिंदी मतलब क्या हुआ? किताब। और मैं कहूँ विद्यालय, तो विद्यालय का मतलब क्या हुआ? स्कूल। लेकिन इसके अलावा कुछ शब्द ऐसे भी होते हैं जिनके एक से ज़्यादा अर्थ निकलते हैं। जैसे कि अंबर, अंबर को आसमान भी कहा जाता है और कपड़े को भी अंबर कहा जाता है। दूसरा तीर, तो तीर बाण को भी कहा जाता है और नदी के किनारे को भी तीर कहा जाता है। नेक्स्ट पत्र, पत्र पत्ते को भी कहा जाता है और पत्र लेटर को भी पत्र कहा जाता है। तो ये हमने समझे अनेकार्थक शब्दों के कुछ उदाहरण। चलिए अब हम अनेकार्थक शब्द करते हैं। एक तरफ लिखा है शब्द और दूसरी तरफ उनके अर्थ। तो चलिए वन बाय वन हम पढ़ना स्टार्ट करते हैं। नंबर वन पे क्या है? हार। हार का क्या होता है? माला और पराजय। दूसरा है पट। पट किसे कहते हैं? किवाड़, पर्दा और वस्त्र को भी पट कहा जाता है। नेक्स्ट आम। आम क्या होता है बच्चों? एक तरीके का फल जो कि हम सभी लोग खाते हैं। और दूसरा साधारण। नेक्स्ट अर्थ। अर्थ का मतलब होता है धन, अभिप्राय यानी कि मतलब, और दूसरा कारण। नेक्स्ट अंक। अंक क्या होता है? गिनती के अंक, जैसे वन टू थ्री फोर। और दूसरा अंक किसे कहा जाता है? गोद को भी अंक कहा जाता है। नेक्स्ट कल। कल हम किसे कहते हैं? बीते हुए दिन को भी कल कहते हैं, आने वाला दिन को भी कल कहते हैं और मशीन को भी कल कहा जाता है। नेक्स्ट उत्तर। उत्तर किसे कहते हैं? जवाब, यानी कि जो आंसर देते हैं हम लोग हिंदी में उसे क्या कहते हैं? उत्तर। और उत्तर एक दिशा का नाम भी है। नेक्स्ट काल। काल किसे कहा जाता है? समय को, यानी कि टाइम को, मृत्यु को और यमराज, इन तीनों को ही काल कहा जाता है। नेक्स्ट अंग। अंग किसे कहा जाता है? शरीर का भाग, जैसे कोई भी हमारे शरीर का पार्ट होता है उसे क्या कहते हैं? अंग। और दूसरा देह, यानी कि पूरे के पूरे शरीर को भी क्या कहते हैं हम? अंग। नेक्स्ट गुरु। गुरु किसे कहते हैं? शिक्षक, यानी कि जो टीचर होते हैं उन्हें भी गुरु कहा जाता है। और बृहस्पति, यानी कि जो बृहस्पति का दिन होता है उसे भी हम क्या कहते हैं? गुरुवार। तो बृहस्पति को भी गुरु कहा जाता है। तो बच्चों आज हमने पढ़े अनेकार्थक शब्द किसे कहते हैं और अनेकार्थक शब्द कौन-कौन से होते हैं, उनके बारे में भी हमने पढ़ा। ये अनेकार्थक शब्द सेम ऐसे ही आपको अपनी कॉपी में भी करने हैं और इन्हें लर्न भी करना है। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much for watching. Stay home, stay safe.